हाय एवरीवन, स्वागत है आप सबका फिर से एक नए video पर। आइए देखते हैं समीकरण को हल कैसे किया जाता है। एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ हम लोग देखेंगे कि समीकरण को कैसे हल किया जाता है। पूरा video देखिएगा ताकि आपको एकदम अच्छी तरह से समझ में आए। दोस्तों अगर मैं चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी आपसे हाथ जोड़ करके निवेदन है, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। video पसंद आएगा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। आइए देखते हैं पहला question, x plus two is equal to three दिया हुआ है, कैसे सॉल्व करेंगे? तो मात्र अब इसमें देखा जाता है ना, जो नंबर है नंबर को नंबर की तरफ उठा के कर लिया जाता है और x वाला टर्म x की तरफ ही रहता है। तो इसमें तो एक ही x है, तो सीधे सीधे हम क्या करेंगे, एक लाइन का क्वेश्चन है, x is equal to लिखेंगे, दो को उठा के तीन की तरफ करेंगे तो थ्री माइनस टू। देखिए यहाँ पे प्लस है ना, तो जब प्लस इधर आएगा तो माइनस बन जाएगा। तो इस तरह से ये कितना मिल गया हमको, तो x is equal to तीन में से दो माइनस करेंगे तो हमको मिल जाएगा एक। ये आपका आंसर हो गया। देखिए अगला क्वेश्चन है three plus x is equal to four, इसको कैसे सॉल्व करेंगे? तो आप भी प्रयास कीजिए, कॉपी पेन रखिए और जल्दी जल्दी इसको सॉल्व करके देखिए कि इसका आंसर क्या आता है। तो देखिए हम लोग कर रहे हैं इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो x है तो x को तो यहीं पे रखेंगे दोस्तों, x इधर ही रहेगा। फिर हम क्या करेंगे, इज इक्वल टू फोर तो है, फोर लिखेंगे। इस थ्री वाले नंबर को ना जो x की तरफ है इसको उठा करके हम इक्वल के इधर करेंगे। तो यहाँ पे कोई सिंबल नहीं है तो कौन सा सिंबल होगा, पॉजिटिव सिंबल होगा। जब कोई सिंबल नहीं रहता है तो पॉजिटिव वाला सिंबल रहता है, यानी प्लस का सिंबल है। प्लस जब इक्वल के इधर जाएगा यानी बराबर के इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा। तो x is equal to आपको कितना मिल गया, तो यहाँ पे दोस्तों x is equal to चार में से तीन माइनस करेंगे तो यहाँ पे भी आंसर एक ही आया। अगला क्वेश्चन आइए देखते हैं, पंद्रह is equal to A plus बारह है। इधर ए जो है यानी कि वेरिएबल टर्म, यानी कि इसको हम चर पद कहते हैं, ई किसके बराबर के इस साइड में है, यानी कि राइट हैंड साइड में है। इसको यहीं पे रहने दीजिए, कोई टेंशन नहीं है। पंद्रह उतारिए, पंद्रह और ए के साथ जो नंबर वाला टर्म है उस नंबर को पंद्रह की तरफ कर लीजिए, बस पंद्रह को माइनस कर दीजिए, पंद्रह में से बारह को माइनस कर दीजिए। तो पंद्रह में से जब बारह को माइनस करेंगे तो कितना आएगा, तीन आ जाएगा। तो ए इज इक्वल टू आपको कितना मिल गया, तो तीन मिल गया। इस तरह से आपका ए का वैल्यू फाइंड हो गया दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, ग्यारह is equal to B minus तीन दिया हुआ है, कैसे सॉल्व करेंगे, ग्यारह को लिख लेंगे। अब देखिए इधर b के साथ तीन लगा हुआ है ना, तो तीन को उठा करके नंबर की तरफ कर लेंगे, तो ये तीन जो है ना नंबर की तरफ आएगा, तो माइनस है तो इधर आएगा तो क्या बन जाएगा, प्लस, और तीन लिखेंगे, इज इक्वल टू कितना मिल गया आपको, तो b। ग्यारह में जब तीन हम प्लस करेंगे तो कितना आएगा, ग्यारह और तीन चौदह, तो यहाँ पे लिखेंगे चौदह इज इक्वल टू बी। इसी को आप चाहें तो सीधा करके लिख सकते हैं, बी इज इक्वल टू चौदह, ये आपका आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए जीरो वाला है, कैसे सॉल्व करेंगे, तो y और ये सिक्स है ना, तो सिक्स को हम आगे ले जाएंगे, तो इक्वल के आगे जब सिक्स जाएगा तो जीरो तो ऑलरेडी यहाँ पे है, अब प्लस हो जाएगा, ये माइनस है ना तो आगे जाएगा तो प्लस हो जाएगा, ये बन जाएगा सिक्स। तो अब y is equal to आपको कितना मिल गया, तो सिक्स में किसी भी नंबर में जीरो को जोड़ने पे नंबर में कोई परिवर्तन नहीं होता है दोस्तों, तो ये सिक्स है तो इसका वैल्यू सिक्स ही रहेगा।
तो इस तरह से ये आंसर हो जाएगा सिक्स। आसान आसान क्वेश्चन है, कैसा वीडियो लग रहा है दोस्तों कमेंट भी कर, करिएगा और एक लाइक करते जाइए दोस्तों। आपसे आशा करता हूं कि आप लाइक जरूर करेंगे दोस्तों, एक लाइक कर दीजिए। देखिए अगला क्वेश्चन है जी, जी लिखा है तो जी उतार लेंगे, तीन को तीन की तरफ भेज दीजिए, क्वेश्चन मत कीजिए, तीन को तीन की तरफ भेजिए तो लिखिए तीन और माइनस तीन। इस तरह से जी इज इक्वल टू कितना आपको मिल गया, तो तीन में से तीन माइनस करेंगे कितना आएगा, और ये माइनस क्यों हुआ है, क्योंकि यहाँ पे प्लस था, यहाँ पे ऑलरेडी प्लस छुपा हुआ था, तो जब हम इसको बराबर के इधर ले जाएंगे तो माइनस ही तो होगा, तीन में से तीन माइनस कर देंगे आपको मिल जाएगा जीरो। तो जी इज इक्वल टू क्या मिल गया, जीरो। तो इस तरह से आपका आंसर जीरो आ जाएगा इसका। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन कह रहा है five G is equal to ten. अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, फाइव जी का मतलब हो गया फाइव मल्टीप्लाई जी, मल्टीप्लाई है तो पाँच क्या होगा नीचे आ जाएगा, तो जी इज इक्वल टू आपको कितना मिल गया, तो पाँच जी इज इक्वल टू मिल जाएगा दस बट्टा, ये नीचे जाएगा तो पाँच हो जाएगा, भागा में हो जाएगा, मल्टीप्लाई रहता है तो भागा में हो जाता है, इसको काटेंगे तो पाँच दूनी दस, तो जी इज इक्वल टू आपको कितना मिल गया, दो मिल गया। तो इस तरह से ये आपका आंसर हो गया। फिर इस तरह का एक क्वेश्चन और देखते हैं, three x is equal to twelve क्या हो जाएगा, थ्री से इसको भाग देंगे, कॉपी पेन पे आप भी सॉल्व करने का प्रयास कीजिए, बताइए इसका आंसर क्या है, कमेंट में जल्दी से बताइए दोस्तों इसका आंसर क्या है। तो x इज इक्वल टू देखेंगे तो x इज इक्वल टू आपका क्या हो जाएगा, तो बारह, अब भग्गा, भग्गा का मतलब इस तरह लाइन खींचेंगे और नीचे तीन लिख लेंगे, यही तो करेंगे ना, मल्टीप्लाई है तो कोई सिंबल बीच में नहीं दिख रहा है इन दोनों के, तो मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई जाएगा तो भाग बनेगा। अब तीन के टेबल से काट दीजिए इसको, तो तीन चौको बारह, एक्स इज इक्वल टू आपका कितना मिल गया यहाँ पे, तो एक्स इज इक्वल टू आपका चार मिल गया। आंसर मिला लीजिए आप अपना और हमारा आंसर, देखिए कितना आ, मजा आ रहा है क्वेश्चन को करने में। अब देखिए यहाँ पे तैंतीस है, यहाँ पे ग्यारह एक्स है, तो इसको लिखेंगे तैंतीस तैंतीस, इधर भाग देंगे तो ग्यारह से इसको भाग दे देंगे, एक्स, एक्स को छोड़ करके ये क्या होगा, ग्यारह के साथ एक्स लगा हुआ है, एक्स के साथ ग्यारह रहना नहीं चाहेगा, ये सोचेगा कि हम नंबर की तरफ चले आए, तो नंबर की तरफ ये आएगा तो भाग बन जाएगा, मल्टीप्लाई है तो, तो ग्यारह से ये भाग बन जाएगा, इज इक्वल टू आपका आ गया एक्स। अब इसको भाग दे दीजिए, ग्यारह तिया तैंतीस, कटेगा तो यही तो आएगा, ग्यारह तिया तैंतीस, एक्स इज इक्वल टू क्या आ गया आपका, थ्री आ गया। इसी को आप चाहें तो लिख सकते हैं x is equal to three. तो इस तरह से एक्स इज इक्वल टू आपको कितना मिल गया, थ्री मिल गया। तो ये आपका आंसर है। अब यहाँ पे भाग वाला क्वेश्चन दिया गया है, x by three is equal to two, इसको सॉल्व कैसे करेंगे, तो एक्स बाई थ्री है, भाग है तो भाग आगे जाएगा तो क्या बनेगा, मल्टीप्लाई बन जाएगा। तो देखिए x is equal to three यानी कि टू है तो पहले टू लिखिए, और ये थ्री जाएगा तो यहाँ पे मल्टीप्लाई बनेगा, तो थ्री से मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो एक्स इज इक्वल टू हमारा कितना आ गया, तो तीन दूनी छः, तो ये सिक्स जी है जो आपका आंसर है। यहाँ पे भी सेम वही प्रोसेस करेंगे, एक्स इज इक्वल टू, अब नंबर जो है ना ये वाला इधर जाएगा ऊपर जाएगा, और ये वाला क्या होगा नीचे आएगा, याद रखिएगा इस तरह से। तो is equal to zero मल्टीप्लाई पंद्रह ऊपर गया और सात नीचे आया, लेकिन ऊपर नीचे जाने से कोई मतलब नहीं है, ऊपर नीचे गया लेकिन जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो वैल्यू जीरो ही आ जाएगा। तो इस तरह से इसका आंसर जीरो हो जाएगा। यहाँ पे देखेंगे ना तो y upon five is equal to one, तो इसका सीधे सीधे यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे तो y is equal to पाँच मल्टीप्लाई वन, इस तरह से लिख सकते हैं। तो y बराबर हमको कितना मिल गया, y इक्वल टू पाँच करने पाँच ही मिला। इस तरह से ये सारे के सारे क्वेश्चन आसान आसान तरीके से हमने लगाने का प्रयास किया है दोस्तों, एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ समीकरण को हल करने का प्रयास किया है। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में इसी तरह के नए प्रश्नों के साथ। अगर मैं video अच्छा लगा है दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, चैनल पर दोस्तों नए हैं चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you, best of luck.